वो लाइन आ गई, दिखाया ना मैं देख रहा था।
बिहार के पटना में हुई विपक्षी दलों की बैठक पर बीजेपी के वरिष्ठ नेता सिद्धार्थ नाथ
नहीं वो लाइन पे आते सही।
वो लिट्टी चोखा तो आपने उस दिन बोल दिया था, बताया तो फिर मैंने मैंने कहा साले जब लिट्टी चोखा खाया तो ट्राउट शिमला पे खाएँगे, तो जोड़ लो उन लोगों को।
सिंह ने निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि मोदी के खिलाफ विपक्ष के लोग एकजुटता की कोशिश जरूर कर रहे हैं, लेकिन अलग अलग राज्यों में इनकी अपनी डफली, अपना राग है।
और अपनी बजा गया ना एक शॉर्ट, मेरे को लग रहा था एक मुहावरा कोई आना चाहिए।
ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के लिए विपक्षी दल किसी भी तरीके से चुनौती नहीं है।
फिर मुझे लगा कि ये अच्छा मुहावरा है कि भाई अपनी अपनी डफली अपना अपना राग बजाते हैं हर राज्य
बीजेपी नेता
वही है
में,
सिद्धार्थ नाथ सिंह ने
यार, सबका
बाबा ही।
कहा कि पटना में हुई बैठक में लिट्टी चोखा खाया है।
अपना अपना वो है।
लिट्टी चोखा खाने के बाद अब विपक्ष शिमला में ट्राउट मछली खाने के लिए जाएगा।
और ऑलरेडी ए एन आई ले गया ना पाठक जी, नौ बजे आ गए थे तो वो उठा ले गए, काफ़ी चैनल ने उठा लिया।
भारतीय जनता पार्टी को विपक्षी दलों के बैठक का कोई असर
बचे वाला जो है
नहीं, उसमें
नहीं होने वाला है।
टाइम भी होता है।
बहुत लोग हैं। देखिए, जो पटना में विपक्षी लोग मिले हैं वो है अपनी अपनी ढपली, अपना अपना राग बजाने के लिए। तो वहाँ और कुछ नहीं हो रहा था और गए थे पटना लिट्टी चोखा खाने, अब शिमला जा रहे हैं ट्राउट मछली खाने के लिए। तो इसके अलावा कुछ नहीं है। और आप इनको हर राज्य में इनका रिकॉर्ड देखिए, सब अपनी अपनी ढपली बजाते हैं। हर राज्य में देखिए एक दूसरे के प्रति कि क्या इन लोग का दुर्व्यवहार रहता है या क्या राजनीतिक, क्या इनका एक दूसरे से मनमुटाव रहता है।
उन्होंने कहा कि आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी देश में 400 से ज्यादा सीटें जीतकर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में
और ऑलरेडी ए एन आई ले गया ना पाठक जी, नौ बजे आ गए थे तो वो उठा ले गए, काफ़ी चैनल ने उठा लिया।
बचे वाला जो है
केंद्र में सरकार
नहीं,
टाइम भी
बनाएगी।
उसमें बहुत लोग हैं, मगर वो जो मैं देख रहा था
बीजेपी नेता सिद्धार्थ नाथ सिंह ने कहा कि विपक्ष गठबंधन की राग के
नहीं नहीं वो लाइन पे आते सही।
वो लिट्टी चोखा तो आपने उस दिन बोल दिया था, बताया तो फिर मैंने मैंने कहा साले जब लिट्टी चोखा खाया तो ट्राउट शिमला पे खाएँगे, जोड़ लो उनको।
बहाने बाराती तो बन गया है, लेकिन इनके पास दूल्हा नहीं है और जब दूल्हा मिल जाएगा तो देश की जनता उस पर यकीन कर पाएगी, यह बहुत मुश्किल है।
तो ये जितने आए हैं ये बाराती तो बनने, बनना चाह रहे हैं, मगर दूल्हा गायब हो चुका है इनका। और दूल्हे की जब लड़ाई आएगी तो पता नहीं ये भारत के लोग उनको स्वीकार करेंगे या नहीं करेंगे, आने वाला समय ही बताएगा। मगर अभी अपनी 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 ढपली और अपना अपना राग बजा रहे हैं।
वहीं विपक्षी दलों की बैठक में शामिल आरजेडी नेता लालू प्रसाद यादव के फिट होने वाले बयान पर
नहीं नहीं वो लाइन पे आते सही।
वो लिट्टी चोखा तो आपने उस दिन बोल दिया था, बताया तो फिर मैंने मैंने कहा साले जब लिट्टी चोखा खाया तो ट्राउट शिमला पे खाएँगे, जोड़ लो उनको।
बीजेपी नेता सिद्धार्थ नाथ सिंह ने कहा है कि वह राहुल गांधी की शादी में जाने के लिए फिट हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी से मुकाबला करने के लिए विपक्ष के पास कोई नेता नहीं है।
और अपनी बजा गया ना एक शॉर्ट, मेरे को लग रहा था एक मुहावरा कोई आना चाहिए।
सिद्धार्थनाथ सिंह ने कहा कि लालू प्रसाद यादव राहुल गांधी के बारात में जाने के लिए फिट हुए हैं, इसलिए उन्होंने राहुल गांधी को बैठक के दरमियान शादी करने की नसीहत भी दी।
फिर मुझे लगा कि ये अच्छा मुहावरा है भाई। ऑलरेडी ए एन आई ले गया ना पाठक जी, नौ बजे। देखिए, राहुल जी को उन्होंने एक सलाह भी दी कि राहुल जी आप दूल्हा बन जाओ, शादी कर लो, और मैं अब फिट हो गया हूँ तो इसलिए आप शादी कर लो, तो मैं बाराती भी बन के चलने को तैयार हूँ। तो राहुल जी को ये सलाह दी थी कि अब वो बाराती बनना चाहते हैं, आप शादी कर लो, तो ये सलाह थी, ना ही कोई और सलाह दी है।
इनका फिट होना कोई आपके लिए कोई वो नहीं।
नहीं, वो बाराती बनना चाहते हैं, अब राहुल गांधी कह रहे हैं दूल्हा बन जाओ। ये तो बा, बाकी विपक्ष को समझना पड़ेगा कि लालू जी ने किस तरह से बिटवीन द लाइंस क्या मैसेज दिया है सबको कि राहुल जी अब दूल्हा बनो। राहुल कह रहा है मैं दूल्हा नहीं बनूंगा, वो कह रहे हैं कि हम बाराती बनना चाह रहे हैं, मैं फिट हो गए हैं। तो आप मतलब समझिए क्या क्या चल रहा था वहाँ पे, तो उसका कितने मीनिंग है, कितने शब्दों के पीछे क्या शब्द छुपा था, वो लालू जी ने सोनिया गांधी जी की दोस्ती के में कह दिया।